जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का EducationKey86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। बिहार का अगर आप इतिहास नहीं जानते हैं तो आप हमारे उप मुख्यमंत्री जी तेजस्वी यादव से इस चीज़ को सीखने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर आप नहीं जानेंगे बिहार का इतिहास कि हमारा बिहार कितना गौरवपूर्ण था, तो आप शायद नहीं जान पाएंगे। जी हाँ, यहाँ पे 10 लाख युवाओं की नौकरी देने की बात तो बहुत ही कम कही गई, सिर्फ एक लाइन में कह दी गई यहाँ पे कि हम लोग जो भी युवाओं के लिए 10 लाख रोजगार देने का वादा किए हैं वो प्रक्रिया अभी अपने अंतिम चरण में है। तो इसके अलावा कोई लाइन इस पूरे न्यूज़ में आपको देखने को नहीं मिलेगा। बस यहाँ पर बिहार के इतिहास और बिहार का भविष्य बताने में यहाँ पे सरकारें लगी हुई हैं। खैर, मैं किसी सरकार के प्रति विपक्ष या विपक्ष की बात नहीं करता हूँ, मैं सवाल उठा रहा हूँ यहाँ पे कि आखिर नौकरी कब, क्योंकि हर एक छात्र का उम्र सीमा खत्म हो रहा है, आखिर नौकरी कब। ये करीब 3 साल से हम लोग सुन रहे हैं, जब नीतीश कुमार जी की सरकार जो है भाजपा की सरकार के साथ थी, उस समय भी यही वादे हो रहे थे कि नौकरी देंगे, नए रोजगार उत्पन्न करेंगे। लेकिन यहाँ पे जब सरकार बदली तो उसके बाद यहाँ पे 10 लाख युवाओं को रोजगार और 10 लाख रोजगार, अ, के अलावा 10 लाख सरकारी नौकरियां भी देने का वादा इन्होंने किया। और ये अब यहाँ पे आज चूंकि बिहार दिवस था, बिहार दिवस के अवसर पे बहुत सारे लोगों को सम्मानित किया गया, बहुत सारे शिक्षाविद जो हैं इस मंच पे आपको देखने को मिले। लेकिन यहाँ पर शिक्षा के बारे में चर्चा हुई और रोजगार के बारे में चर्चा हुई, तो वही, वही बातें, वही सारी चीज़ें यहाँ पे रखी गई जो कि अभी लगातार 6 महीने से 7 महीने से आपको परोसा जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि थोड़ा इतिहास पढ़ाया गया है यहाँ पर, तो उसको ध्यान से सुन लीजिएगा। जी हाँ, माननीय उप मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि भगवान बुद्ध, महावीर, सम्राट अशोक और शेर शाह सूरी, विद्यापति, कृष्ण सिंह, भिखारी ठाकुर बिहार के गौरव हैं। तेजस्वी ने कहा कि बिहार का गौरव बढ़ाने के लिए लालू प्रसाद यादव और सीएम नीतीश कुमार महत्वपूर्ण हैं। और वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि बिहार दिवस जो है बिहारियों की आत्मसम्मान का दिन है। आज़ादी के 62 वर्ष बिहार दिवस की मनाने की किसी भी सुध नहीं ली, लेकिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार दिवस आयोजन शुरू कराया। और खान खदान वाला उड़ीसा फिर भी झारखंड बिहार से अलग हो गए, लेकिन बिहारी हार नहीं मानने वाले हैं। हमने आगे प्रगति की है, यात्रा शुरू की है। मुख्य सचिव और आमिर सुबहानी ने भी संबोधित किया इस मंच पे आकर, और शिक्षा विभाग को लेकर अपर मुख्य सचिव दीपक कुमार सिंह जी ने उनको स्वागत किया गया। मुख्यमंत्री को स्मृति चिन्ह से भी सम्मानित किया गया और पौधा और पगड़ी भी दी गई। पद्मश्री रहे आनंद कुमार, जो कि अभी सुपर थर्टी के संचालक थे, जी हाँ, और पद्मश्री आनंद कुमार जी के समेत 3 बच्चों को सीएम ने यहाँ पे सम्मानित किया। सीएम ने पद्मश्री आनंद कुमार को मौलाना अबुल कलाम शिक्षा पुरस्कार से तहत 2 लाख रुपए का चेक भी दिया।
और ये सम्मान पत्र भी यहाँ पे अग्नवस्त्र करके दिया। तीन बच्चों को बहादुरी के लिए लैपटॉप, ट्रैक शूट और सम्मान पत्र भी उनको दिया। अब यहाँ पे देखिए, पूरे इस सिलसिले में, पूरे इस न्यूज़ अपडेट में आपको सिर्फ और सिर्फ एक जगह न्यूज़ में मिलेगा देखने को कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने इसी मैदान से 10 लाख नौकरी, 10 लाख रोजगार देने की घोषणा की थी और बिहार के आगे बढ़ाने का काम किया है। ठीक है, तो अब इसके बाद जो है यहाँ पे कोई उसके बारे में चर्चा नहीं है। अब ये बोल रहे हैं कि अंतिम चरण में है, इसके अलावा यहाँ पे प्रक्रिया के बारे में कोई अपडेट नहीं दिया गया है, जैसा कि यहाँ पे हम लोग पढ़ पा रहे हैं इस पूरे न्यूज़ को। तो फिलहाल तो देखिए, मैं निराश करना नहीं चाहूँगा आप लोगों को, एक बात कहना चाहूँगा कि आप लोग भी सवाल बनिए। सिर्फ एक सवाल उठने से दबाए जा सकते हैं, उसको शांत किया जा सकता है, लेकिन जब सभी सवाल पूछेंगे, आपके पास भी ट्विटर है, आपके पास भी यूट्यूब है, सभी कोई सवाल पूछिए सरकार से अगर आप बिहार के छात्र हैं, बिहार की नौकरी करना चाहते हैं। लेकिन हाँ, अपने मर्यादा में रहकर, चूँकि इसलिए क्योंकि देखिए किसी को अपमानित करके अगर आप चीज़ें पूछेंगे तो जाहिर सी बात है आपको नहीं मिलने वाली है। हमारे पास समाधान यात्रा भी आया, समाधान यात्रा में भी सवाल पूछे गए और उसके बाद अब ये जो है बिहार दिवस के अवसर पे जो वादे किए गए, इससे पहले भी यही वादे किए गए थे इस नौकरी को लेकर। तो हमारा सवाल इस माध्यम से ये भी है कि आखिर कब अंतिम चरण जो है आप लोग का कब आएगा, यही सवाल हमारा यहाँ से है। तो अगर आप वीडियो देख रहे हैं माननीय उप मुख्यमंत्री जी, तो प्लीज़ संज्ञान लीजिए, छात्रों के भविष्य का सवाल है और हम आपके साथ हैं और सभी आपके साथ होंगे जब आप यहाँ पे नौकरी देंगे। लेकिन जब नौकरी नहीं दीजिएगा तो कौन आपके साथ आएगा, कौन आपके पीछे आएगा? तो ये एक सारी बातें हैं यहाँ पे लिखी गई हैं जो जो कि हमें आप तक साझा करनी थी दोस्तों। फिलहाल आपको बता दें कि अभी इंटर का रिजल्ट यहाँ पे जो घोषित किया गया है उसको लेकर भी एक विज्ञप्ति यहाँ पे जारी की गई है। विज्ञप्ति में यहाँ पे बोला गया है कि जो भी छात्र को लगता है स्क्रूटनी करने के संबंध में तो उसके आवश्यक सूचना दी गई है। एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा जो 2023 में सम्मिलित परीक्षार्थियों की परीक्षा फल 21 मार्च 2023 को प्रकाशित किया गया है। यदि कोई छात्र या छात्रा अपने <clears throat> किसी भी एक विषय या सभी विषय के प्राप्तांक से असंतुष्ट हैं तो उस विषय या विषयों की उत्तर पुस्तिका की स्क्रूटनी कराने हेतु समिति की वेबसाइट पर जाके दिनांक 23 मार्च से 29 मार्च तक की अवधि तक एक लाख बीस हजार की प्रति विषय की दर से निर्धारित शुल्क के साथ यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन जो मोड होगा इसमें आवेदन करने की प्रक्रिया कुछ इस तरह से है। उत्तर पुस्तिका की स्क्रूटनी के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की हेतु समिति के वेबसाइट पर जाएं, अप्लाई पे क्लिक करें, स्क्रूटनी वाले सेक्शन पे जाएंगे वहाँ पे, अथवा scrutiny Bihar board online dot com link पर क्लिक करेंगे। परीक्षार्थी अपना रोल नंबर, रोल कोड और सूचीकरण संख्या डालेंगे और उसके बाद जो है आपका नाम अंकित हो जाएगा वहाँ पे। और जिस भी सब्जेक्ट में आपको लगता है कि हमारा नंबर कम है उस स्क्रूटनी उसके लिए क्लिक कर लीजिएगा। आवेदन संख्या आपके सामने है।
प्रदर्शित हो जाएगा और छात्र जो है भविष्य में अपने उपयोग के लिए इसको सुरक्षित भी रखेंगे। तो ये मामला है यहाँ पे दोस्तों। जी हाँ, आपको बता दें कि इसके पुनरीक्षण के लिए यानी कि आपको एप्लीकेशन आईडी नंबर देना होगा, जहाँ पे सूचीकरण संख्या के प्रयोग करते हुए लॉगिन करेंगे आप और उसके उपरांत छात्र के सभी विषयों के साथ एक पेज खुलेगा जहाँ पर सभी विषयों के सामने अंकित आपके चेकबॉक्स होंगे। ठीक है, जिस विषय में या विषयों में परीक्षार्थी को उत्तर पुस्तिका की स्क्रूटनी कराने के लिए ऑनलाइन आवेदन करना है, उस विषय या विषयों के सामने आपको चेकबॉक्स पे टिक करना होगा इस तरह से। ठीक है, तो ये आपका फिर चेक होगा। उसके बाद दोस्तों फ़ी पेमेंट करना होगा आपको। उसके बाद जो है फ़ी पेमेंट के लिए पेज ओपन होगा और निर्धारित जो स्क्रूटनी शुल्क होगा ये आपको डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड से दे सकते हैं। और परीक्षार्थी ऑनलाइन भुगतान के पश्चात जो है 24 घंटे के अंदर अपने बैंक खाते से राशि की निकासी हुए हैं नहीं हुए हैं, इसकी जांच भी स्वयं खुद कर लेंगे। यहाँ पे खाता से राशि की निकासी के बाद समिति के खाता में जमा नहीं होने की स्थिति में संबंधित आवेदन अपूर्ण मानते हुए अस्वीकार नहीं किया जाएगा, इसको स्वीकार कर लिया जाएगा। समिति विनियम वाली जो है आपका जो वर्णित प्रावधान है उसके अंतर्गत स्क्रूटनी कुछ इन बिंदुओं पे होगी, जैसे कि यदि उत्तर पुस्तिका के अंदर पृष्ठों के में अंक मुख्य पृष्ठ तक अंकित नहीं है तो उसे सुधार किया जाएगा। जो भी आपको मतलब मार्क्स मिले हैं और किसी भी क्वेश्चन का आंसर देने के लिए मार्क्स नहीं मिला है तो उसका यहाँ पे आपको मिलेगा। प्रदत्त अंकों के योग यदि कोई त्रुटि हो तो उसमें सुधार भी किया जाएगा। यदि कोई प्रश्न या खंड प्रश्नोत्तर या अमूल्य अंकित है तो उसका मूल्यांकन करके प्राप्तांक में सुधार किया जाएगा। स्क्रूटनी के परिणाम स्वरूप अंक बढ़ाए जा सकते हैं और घटाए जा सकते हैं, यथावत यह वैसे ही रहेंगे। तो ये एक जानकारी थी दोस्तों, जो भी छात्र यहाँ पे ट्वेल्थ दिए हैं, बारहवीं कक्षा पास किए हैं, उनके लिए ये अपडेट है यहाँ पे। और ये सारी जानकारी जो है हमें आज के अपडेट से मिला है, आज के न्यूज़ अपडेट से मिला है। तो आप लोग भी थोड़ा सा यहाँ पे जो है वीडियो को शेयर कीजिए ताकि ये चीज़ें जो हैं सरकार के कानों तक पहुँचाई जा सके कि रोज़गार आखिर कब तक। जय हिंद।